हेलो बच्चों मैं आराधना वर्मा आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल हिंदी की पढ़ाई पर स्वागत करती हूँ बच्चों आज हम लोग कक्छा 10 का हिंदी पुस्तक असपर्श 2 का पाठ नंबर 5 जो कि पदभाग का पाचमा पाठ है परवत परदेश में पावस उसको पढ़ने जा रहे हैं ये कवीता है और इस कवीता के जो कवी हैं वो है सुमित्रानंदन पंत जी सुमित्रा रंदन पंध जी के बारे में का जाता है कि वे एक छाया बादी कभी थे जो की प्रकृती से बहुत ज्यादा प्यार करते थे इसलिए उनके लिखे कभीताओं में प्रकृती की प्रेम उनका बहुत ही सरस तरीके से जहलगता था वो जब कविता करते थे प्रकृति पर आधारित तो ऐसा लगता था जैसे कि जो उस कविता को पर रहा हो या सुन रहा हो तो उसे ऐसा कल्पना होने लगता था जैसे जिस प्रकृति की वो बढ़नन कर रहे हो वो प्रकृति की वो छटा उस वक्ति के आसपास मौजूद हो इस तो इसमें भी सुमित्रा नंदन पंद जी प्रकृति का बहुत अच्छा बर्नन किये हैं खासकर परवत परदेश का और परवत परदेश में होने वाले बरसा रितू का वो बहुत ही सुन्दर बर्नन किये हैं तो चलिए हम लोग इसको देखते हैं पाठ का नाम है कवीता का नाम है परवत परदेश में पावस पावस का मतलब होता है बच्चों बारिश परवत परदेश यानि पहारी देश में पहारी च्छत्र में बारिश तो यहाँ पर पावस रितू पावस रितू पावस का मतलब होता है बारिश रितू का मतलब होता है मौशम तो बारिश के मौशम में या बारिश के रितु में पावस रितु थी परवत प्रदेश पलपल परिवर्तित प्रकृति वेस परिवर्तित का मतलब होता है बार बार बदलना प्रकृति वेस यानि प्रकृति जो नेचर था वो बार बार अपना रूप रंग बदल रहा था तो कभी बोल रहे हैं कि जब परवत परदेश में बारिश का रितु आता है तो ऐसा लगता है जैसे परवत परदेश जो है वह बार-बार अपना रूप रंग बदल रहा हो लागातार पल-पल यानि कि तुरंत तुरंत लगातार वह अपना रूप रंग बदल रहा हो कैस इस तरह से वो तुरंत अपना रूप रंग बदल लेता है बारिश के मौसम में मेखलाकार परवत अपार मेखलाकार का मतलब होता है वह परवत जो की कमरधानी का रूप लिये हुए है करगनी करगनी एक परकार का आभुशन होता है जो कमर में पहना जाता है और उसको कमरधा परवत कमरधानी के आकार का यानि कि बहुत सुन्दर आकार लिए हुए है अपने अपार यानि कि जो कि बहुत बड़े छेत्र में फैला हुआ है परवत और कमरधानी के आकार है अपने सहस्त्र द्रिग शुमन फार सहस्त्र का मतलब होता है हजारों द्रिग का मतलब होता है आँख शुमन का मतलब होता है पुष्प और फार मतलब देख रहा है आँखे खोल खोल कर तो परवत जो है वो अपने हजारों पुष्प के समान आँख को खोल करके बड़ा बड बार बार निहार रहा है देख रहा है क्या निहार रहा है नीचे जल में निज महाकार महाकार का मतलब होता है बिशाल आकार तो यह जो परवत है वो अपने सुन्दरता अपने बिशाल आकार को बार बार नीचे पानी में निहार रहा है अपने सहस्त हजारों कुस्प समान दर्पन सा फैला है बिशाल यानि वो परवत जिसके कि तलहटी में चरनों का मतलब यहाँ पर कभी बोल रहा है तलहटी पैर के पास यानि कि परवत का पैर क्या होता है तलहटी होता है तो कभी बोल रहे हैं कि वो बिशाल परवत जिसके की तलहर्टी यानि चरणों में क्या पला हुआ है, क्या बचा हुआ है, तालाब यानि ताल बचा हुआ है यह तालाब जो है वह उसके लिए एक बिशाल दरपन का काम कर रहा है दरपन सा फैला है बिशाल ये तालाव दरपन के समान काफी बिशाल रूप में वहां फैला हुआ है और इसी तालाव में परवत अपने बिशाल आकार वाले रूप को बार बार निहार रहा है अपने हजारों पुष्प समान आखों के द्वारा फिर आगे कभी क्या बोल रहे हैं आगे कभी बोल रहे हैं गिरी का गौरव गाकर जरजर मदमे नसनस उत्ते जित कर मूती की लडियों से सुन्दर जरते हैं जाग भरे निरजर तो कभी अब बोल रहे हैं अब कभी परवत पे बहने वाले जहरना का बहुत अच्छा ही वर्नन कर रहे हैं गिरी का गिरी मतलब परवत गौरव मिन्स उसका गुनगान गाकर जरजर जरना जो है वह परवत के उपर से जरजर जरजर कहती हुई जब नीचे बहती है तो ऐसा लगता है जैसे वो परवत के लिए कोई गौरव गान ही उसकी परसंसा का गाना गाती हुई नीचे आ रही है जरजर की आवाज ऐसे ही लगता है सुनने में मद में नस नस उत्तेजित कर मद मिन्स होता है मस्ती में ऐसा लगता है जैसे वो मस्ती में इचलाती हुई परवत के उपर से नीचे उसका गुनगान करते हुए गिर रही है तो वो जरजर की आवाज जो है, वो सुन कर लोहों को ऐसा लगता है जैसे कि लोहों के मन में उनके नस-नस में उतेजना, यानि मस्ती भर रही है ये जरणा अपने आवाज से मोती की लड़ियों से सुन्दर जब वो नीचे गिरती है परवत के उपर से तो बिखरती है तो ऐसा लगता है कि माला की लड़ी है उस लड़ी में से ये पानी के जो बुंद गिर रहे हैं वो मोती है ऐसा लगता है कि माला की लड़ी में से ये मोती के समान पानी के बुंद तूट तूट कर गिर रहे हैं और देखने में बहुत सुन्दर लग रहे हैं ज़र्ते हैं ज़ाग भरे निरजर तो उसके बाद जब ये नीचे गिरती हैं ये मौती रूपी जहरना के जो बुंद है वो नीचे जब गिरता है तो गिरने पर कैसा लगता है कि ये नीचे गिरने पर एक जHAANG यानि की एक फेन जैसा पैदा कर रहा है जो कि क्या होता है मस्ती लाने बाला एक समा बांध रहा है ये निर्जर जहरना गिरिवर के उर से उठ उठ कर उच्च आकांचाओं से तरूबर तो आगे कभी बोल रहे हैं कि गिरिवर गिरिवर में से पहार यह जो पहार है इस पहार के उर यानि की हिर्दे से उठ उठ कर उच आकांचाओं से तरुवर तरुवर का मतलब होता है पेर उच आकांचा मतलब उपर उठने की जो उनकी आज कांचा यानि इच्छा है तो पडवत के हिर्दे से उठने वाले ये बड़े बड़े पेर उचे उचे पेर जो कि और ज्यादा उपर उठने की आकांचा लिए हुए है है जहांक रहें नीरव नव पर ये ऐसा लगता है जैसे कि उपर के तरफ बढ़ते जा रहे हैं और उपर जैसे जैसे बढ़ रहे हैं तो लगता है जैसे ये जहांक रहे हैं ताक रहे हैं किस पर नीरव नव पर उपर आसमान पर वो उपर आसमान की तरफ नीरव मिन्स होता है सांत बच्चों तो सांत आकास के तरफ नव का मतलब होता है आकास सांत नीरव नस यानि सांत आकास की तरफ ये बढ़े जा रहे हैं और ताके जा रहे हैं देखे जा रहे है अनिमेस यानि एक टक अटल बिना हिले डुले कुछ चिंता पर एक टक बिना हिले डुले वो लग रहा है जैसे कि किसी चिंता में वो डुबे हुए हैं लेकिन वो लगातार फिर भी उपर उठे जा रहे हैं सांत आकास की तरफ बढ़े जा रहे हैं अपने उच हम मानब को कुछ संदेश दे रहे हैं चाहे कितने भी कठिना आये अपनी आकांचा उच आकांचाओं को पूरा करने के लिए अपनी नजर को एक ही जगर्टिक आये हुए उपर की तरफ बढ़ते जाई है ऐसा वो संदेश दे रहे हैं हो पहारी पर आगे कभी क्या बोलते हैं उड़ गया अचानक लोब भूधर भूधर का मतलब होता है कि धरती पर जो पेर हैं तो फरका अपार पारद के पर बोल रहे हैं कभी कि जब पारिस रुख गया है परवत पे और उसके बाद बहुत तेज धूप निकला है तो ऐसा लग रहा है कि य दिख नहीं रहे हैं क्यों ऐसा हो रहा है फड़का अपार पारद के पर पारद का मतलब होता है बच्चों पारद के मतलब एक परकार का जो मेटल होता है पारा उसके बारे में बोला गया पर का मतलब होता है पंक तो बोल रहे हैं कि जब बारिस रुखा है और बहुत तेज धूप निकला है तो ऐसा लग रहा है कि पहार यानि भुधर पर जो पेर पौधे थे हैं भुधर का मतलब पहार है बच्चों पहार पर जो पेर पौधे थे वो अचानक गयब हो गया है क्योंकि बारिस के बाद का ये तेज धूप जो है वो इन पानी को जो वहां पानी जमा ह गया वारिषकरण उसको भाब बना बना करकि इस तरह से एक कुई सा और धूआ का महौल पैदा किये हैं जिसमें कि कुछ भी एक भी पेर पहुदा कुछ भी नजर नहीं आरहा है यह जो एक कुई सा और धूआ का महौल है वह ऐसा चंकीला है जैसे बज़े से आगे कभी बोल रहे हैं रव सेस रह गए हैं निर्जहर यह आगे कभी बोल रहे हैं कि रव सेस यानि की चारूतरब सांत आवाज रह गया है रव मिन्स होता है आवाज सांत आवाज सेस मिन्स बच जाना किस चीछ का सांत आवाज रह गए हैं निर्जहर यह जो जह तो नहीं रहा है जर्फ जहरणा बहने का जो एक सांत आवाज पूरे पहरी पर फैला हुआ है वो सांत आवाज पर फैला हुआ हैो तो या अंवाज ऊसर चारो तरफ फैली तो इसे स लगार रहा है कि जैसे अंबर यानि आकाज ये भूपर यानि धरती पर आकर के तूट पड़ा हो धरती पर आकर के गिर गए हो इस तरह का सांध माहोल चारों तरद फेला हुआ है धस गया धरा में सभई साल और इस सांत माहोल से जो साल के बड़े बड़े पेर हैं साल के पेर सिर्फ पढ़वत पहारी जगों पे मिलते हैं तो साल के जो ये पेर हैं वो सभई यानि भई के कारण ऐसा लग रहा है जिसे धरा में धर्ती में धसे जा रहे हैं हों डर के मारे उसमें अंदर के तरफ जो कि बहुत उचे उचे थे लेकिन इसको हासा में वो इतने छोटे नजर आ रहे हैं ऐसा लग रहा है जैसे कि वो भी भाई में हैं और धर्ती में धस गए हूँ इसलिए वो छोटे नजर आ रहे हूँ आगे कभी का बोल रहे हैं उठ गया दूआँ जल गया ताल यो जलद यान में बिचर बिचर था इंदर खेलता इंदर जाल आगे कभी बोलते हैं कि ऐसा लग रहा है कि जो तलाब था ताल था वो तालाब भी इस गरम सूरज की जो गरमी बारिश के बाद है वो इतना गर्म है कि लग रहा है जैसे तलाब को जला रहा हो और उस तलाब से जो भाफ बन कर उपर ऊड़ रहा है जैसे तलाब की जलने से धुआँ उठ रहा हो इस तरह का दुखिल पैदा कर रहा है यूँ जलद यान जलद यान का मतलब होता है पानी का बिमान पानी का बिमान यानि यहाँ पर बादल के बारे में कभी बोल रहे हैं बिचर बिचर यानि घूम घूम कर था इंदर खेलता इंदर जाल इंदर जो है देवता वो ऐसा लग रहा है जैसे अपनी जादुगरी माया को माया का एक खेल खेल रहे हैं और वो कैसे खेल रहे हैं लग रहा है जैसे वो बादल पर जलद यान यानि बादल पर सवार होकर इधर उधर घूम रहे हैं पहार पर क्योंकि बादल इधर उधर घूमता हुआ नजर आ रहा है तो लग रहा है जैसे कि इंद्र जो है वो अप इसके मौसम का चितरन इस कवीता के द्वारा किये हैं और इसकी बैक्ख्या हम लोग यहाई पर समाप्त करते हैं अगले वीडियो में आप लोगों के लिए इसी कवीता का प्रसनुत्तर का वीडियो में ले करके आऊंगी उमीद है आप लोगों ने जरूर ही चैनल को सब्सक्राइब कर रखा होगा अगर नहीं आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर ले वेल नोटिफिकेशन को दबा ले ताकि मेरा वीडियो सबसे पहले आपके पास मिले आपको वीडियो अच्छा लगा है तो अप लाइक करें दोस्तों के साथ सेर करें और कॉमेंट करें थैंक्यू बच्च्चू देखने के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार